हेलो एवरीवन, ये MSP knowledge official YouTube channel है और आज के इस वीडियो को देखने के बाद तुम्हारा ये पूरा Civics, पॉलिटिकल साइंस जो भी तुम लोग इसे कहते हो उसके सारे इमेज बेस्ड क्वेश्चन तुम्हारे कंप्लीट हो जाएंगे और कोई भी इशू तुम लोग को नहीं आएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग एकदम बेसिक लेवल से देखेंगे कि तुम्हारा किस इमेज का कौन सा सही आंसर होगा और उससे के रिलेटेड कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इन सबको हम लोग एकदम अच्छे से डिस्कस कर रहे होंगे। तो बस चाय पानी और दो मिनट की मैगी बनाकर बैठ जाओ और इस वीडियो को देखते रहो। अब हम लोग देखते हैं कि आखिर इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। सो, यहाँ पर है तुम्हारा first question, which of the following option best signifies this cartoon. इसमें तुम लोग को एक कार्टून दे दिया गया है जिस पर एक बूढ़े अंकल है, वो डेमोक्रेसी के बड़े से पत्थर के ऊपर बैठे हुए हैं और उस पर अलग अलग डायरेक्शन से पत्थर आ रहे हैं। अब हम लोगों को बताना है कि आखिर इसमें दिखाया क्या जा रहा है, डेमोक्रेसी पर पत्थर फेंके जा रहे हैं तो क्यों फेंके जा रहे हैं और आखिर इससे हो क्या रहा है। Demand for separate state from democratic government, तो ये तो नहीं लग रहा है। आगे देखते हैं, democratic government is facing territorial issues with the boarding states, ये भी थोड़ा बहुत नहीं लग रहा है। Democratic government is coping with multiple pressures through accommodation, ये थोड़ा बहुत लग रहा है, लेकिन ऑप्शन नंबर डी देख लेते हैं। Democratic government accepts demand based on the separate state. तो देखो यार, इसमें तुम लोगों को देखना है कि आखिर इसका राइट आंसर क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर ए तुम लोगों को एक सेपरेट टाइप का चीज बता रहा है, इसमें तुम्हारा सिर्फ स्टेट के बारे में बात हो रही है, और ऑप्शन नंबर बी में भी तुम्हारी सिर्फ स्टेट के ऊपर ही बात हो रही है। लेकिन यार यहाँ पर एक इमेज में तुम्हारे एक पत्थर है, उस पर लिखा हुआ है स्टूडेंट डिमांड, यहाँ पर लिखा हुआ है to settle the language issues, यहाँ पर लिखा हुआ है टू गेट सेपरेट स्टेट। मतलब अलग अलग टाइप की प्रॉब्लम्स यहाँ पर फेंकी जा रही हैं डेमोक्रेसी के ऊपर। तो अगर अलग अलग प्रॉब्लम है, इसका मतलब मल्टीपल प्रेशर्स, मल्टीपल प्रॉब्लम्स आ रही हैं डेमोक्रेसी के ऊपर। तो जैसा कहा गया है कि इसका राइट आंसर होगा option number C, democratic government is coping with multiple pressures through accommodation, इसका ये राइट आंसर होगा। अब चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Study the given cartoon and answer the following. इसमें तुम लोग को एक कार्टून दे दिया गया है और यहां पर तुम्हें बताना है कि आखिर ये किस लीडर की इमेज है। तो देखो यार, तुम्हें इस इमेज को सबसे पहले देखना, अगर कोई भी क्वेश्चन आए तो सबसे पहले इमेज को देखो कि उसमें दिया क्या हुआ है। तो यहाँ पर एक कमल बना हुआ है, इसका मतलब कि ये जो भी लीडर है वो बीजेपी से बिलोंग करता है और भारतीय जनता पार्टी का कोई लीडर है। और तुम लोग देखोगे कि ये एक राजगद्दी टाइप पर बैठा हुआ है जहां पर नीचे कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज आजू बाजू में हैं और वो एक गद्दी बना रही हैं। अब तुम लोग ऑप्शंस देखो कि क्या तुम लोग को इतने हिंट से, इतने क्लू से तुम्हें पता चल रहा है कि ये कौन है। और इनका चेहरा भी थोड़ा बहुत जाना पहचाना लग रहा है, और अगर तुम लोग ध्यान से देखोगे तो इसका राइट आंसर तुम लोगों को मिलेगा ए बी वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी। ये अटल बिहारी वाजपेयी का ये एक इमेज है और इसमें दिखाया जा रहा है कि हाँ वो एक लीडर टाइप के हैं, वो क्योंकि वो तीन बार प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं इंडिया के थ्री टर्म्स के लिए, और इसी वजह से उनको ऐसा दिखाया गया, उनका ये कैरिकेचर बनाया गया है।
इसको दिमाग में बैठा लो, ऐसी सिर्फ एक ही इमेज है तुम्हारे पूरे चैप्टर में, तो ऐसा नहीं है कि किसी और लीडर का नाम आ जाएगा तो तुम लोगों को कंफ्यूजन हो जाएगी। अगर किसी लीडर का इमेज बनाया है, उसमें कमल की फोटो तुम लोग को दिख रही है, जो कि हमेशा यही फोटो रहेगी अगर ये क्वेश्चन आया तो, तो इसका राइट आंसर तुम लोग ऑप्शन नंबर डी या फिर अटल बिहारी वाजपेयी लिखकर आ जाना, ये हमेशा राइट आंसर रहेगा। सो यहाँ पर कई सारे क्वेश्चंस वगैरह तुम लोग को मिल रहे हैं, हम लोग कई सारे क्वेश्चंस कर रहे हैं, लेकिन तुम लोग ऑफलाइन में भी ये सब किया करो, क्वेश्चन वगैरह सॉल्व किया करो और सैंपल पेपर अटेम्प्ट किया करो। उसके लिए यार तुम लोग रिवीजन वगैरह के लिए ओसवाल पब्लिशर्स की एक Revision Book करके आती है term 1 के लिए, वो देख सकते हो, वो मैंने देखी थी, अच्छी लगी थी मुझे। तुम लोग भी डिस्क्रिप्शन में तुम लोग को लिंक मिलेगा, वहाँ से जाकर चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो कि बुक कैसी है और परचेज कर सकते हो, क्योंकि उसमें तुम लोग को सभी सब्जेक्ट एक ही बुक में मिल जाते हैं, जिससे कि बार बार पैसा फूकने की जरूरत नहीं है। एक ही बुक में तुम्हारे सारे सब्जेक्ट भी हो जाएँगे एंड कई सारे sufficient amount of MCQ question and नए नए पैटर्न बेस्ड क्वेश्चंस भी तुम लोगों को मिल जाएँगे। जैसे वो इंग्लिश में ग्रामर वाले क्वेश्चंस एमसीक्यू में कैसे आएँगे, लेटर वगैरह एमसीक्यू में कैसे आएँगे, ये सब तुम लोगों को उसी में पता चल जाएगा। सो बुक को तुम लोग एक बार देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर एक बार चेकआउट करो। अब चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Study the following picture and answer the questions. यहाँ पर तुम लोग को दिखाया जा रहा है कि 27% of the Canadian think that the Liberals should be in power, ये एक डाटा दिखाया जा रहा है। 35% think that the Conservative deserve a change, ये दिखाया जा रहा है। और 98% of the Canadian agree that all the politician should be locked in the trunk of a 82 Yugo going over, uh, Niagara Falls. तो ये वाला तुम लोग को 98% ऑफ the Canadian ये सोचते हैं कि जितने भी पॉलिटिशियन हैं उनको एक कार में बैठा के नाइग्रा फॉल में फेंक देना चाहिए। ये जो इमेज है, ये जो फैक्ट है, ये तुम लोगों को क्या दिखाते हैं, यही इस क्वेश्चन में पूछा गया है। अब ऑप्शंस देखते हैं। ए पीपल हेट पॉलिटिक्स, या फिर B people want to throw away the politician in Niagara Fall, ये तो डायरेक्ट ही हो गया, ये तो नहीं होगा। Option number C political parties are one of the least trusted institution all around the world, या फिर D people of Canada think that liberal should be in power. तो देखो यार, ये एक फैक्ट है, ये एक कैरिकेचर है, ये एक इमेज है, तो उसमें जितनी भी बातें लिखी हैं वो ये नहीं है कि वो वही मीनिंग दिखा रही हैं कि जो रियलिटी में, मतलब नायग्रा फॉल से फेंकने को कहा जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि नायग्रा फॉल से फेंक दो, इसका मतलब ये है कि हाँ वो उन्हें पसंद नहीं करते हैं, वो उन्हें वो अच्छे नहीं लगते हैं। यहाँ पर 35% जो कंजर्वेटिव में चेंज चाहते हैं वो ये नहीं है कि हाँ कोई पॉलिटिकल लीडर है उसी में वो चेंज चाहते हैं या फिर उसी को बदलना चाहते हैं। साथ में यहाँ पर 27 ये जो चाहते हैं कि लिबरल्स पावर में होनी चाहिए, ये ये नहीं कह रहे हैं कि कोई एक पार्टिकुलर लिबरल लीडर पावर में होना चाहिए या फिर कौन पावर में हो कौन पावर में ना हो, मतलब कि एक फैक्ट है, ये एक नॉर्मल चलते फिरते वाले फैक्ट दिए गए हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम लोग डायरेक्ट इसी का आंसर उठाकर लिख दोगे कि हाँ यहाँ पर तो लिखा गया है कि नाइग्रा फॉल में फेंक दो, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी सही है, या फिर यहाँ पर लिखा गया है कि कनाडा वाले सोच रहे हैं कि लिबरल्स पावर में होने चाहिए। ये राइट आंसर हमेशा कभी भी ये नहीं होगा कि तुम लोग को इमेज में जो लिखा हुआ है वही उसका सही आंसर हो जाए।
और यहाँ पर तुम लोग को दिख भी रहा है कि ये दोनों ही फैक्ट दिए गए हैं तुम्हारे इस इमेज में, और ऑल ऑफ द अबव का कोई ऑप्शन है नहीं, तो दोनों में से तो कोई एक हो नहीं सकता अगर दोनों ही दिए गए हैं। तो इसका राइट आंसर होगा यार सी, ऑप्शन नंबर सी, कि political parties are one of the least trusted institution all over the world. मतलब कि इन पे कोई ट्रस्ट नहीं करता। ये जितने भी तुम लोग के ये फैक्ट दिए गए हैं ये सब पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, ये पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड है। और ये क्योंकि कनाडा के हैं और हम लोग का चैप्टर में इंडिया के बारे में बात हुई है, तो ये साफ दिखा रहा है कि इंडिया में भी कोई पसंद नहीं कर रहा है और वहां पर कनाडा में भी इसे पसंद नहीं किया जा रहा है। इसका मतलब कि हाँ, पूरे विश्व में यही हो रहा है कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज को पसंद नहीं करता है, उन पर ट्रस्ट नहीं करता है। सो ये और ये कार्टून, ये कैरिकेचर, ये फैक्ट वाला इमेज तुम लोगों को ऑप्शन नंबर सी बता रहा है कि कोई लीस्ट ट्रस्टेड हैं ये लोग, इन पर कोई ट्रस्ट नहीं करता है। तुम लोग भी नहीं करते होगे, लेकिन अपनी अपनी ओपिनियंस बनाकर बैठे होगे कि नहीं मैं जब वोट दूंगा तो इसको दूंगा, मैं इनको दूंगा, मैं इनको दूंगा। तो दो और क्या, डेमोक्रेसी है, तुम लोग को अट्ठारह के बाद मिलेगा ही मौका। अब हम लोग देखते हैं अपना next question, study the picture and answer the following. अब हम लोग को बताना है कि इस इमेज में क्या दिखाया जा रहा है। सो, इस इमेज में तुम लोग को इंदिरा गांधी दिख रही हैं जो कि यूनियन गवर्नमेंट में थी, और यहाँ पर तुम लोगों को बाकी स्टेट के मुख्यमंत्री वगैरह दिख रहे हैं। और यहाँ पर एक पावर नाम का पतीला है, पैसे नाम का पतीला है, उसी से इनके हिसाब से सभी को पावर और पैसा दिया जा रहा है कटोरे में। तो ये क्या दिखा रहा है कि हाँ, एक टाइम पर इंदिरा गांधी या फिर जो ये यूनियन गवर्नमेंट में जो भी गवर्नमेंट रहती थी वो ये डिसाइड करती थी कि किस स्टेट के पास कितना पैसा जाएगा और किस स्टेट को कितनी फंडिंग मिलेगी और किस स्टेट के पास कितनी पावर रहेगी। अब हम लोगों को बताना है कि इनमें में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। इस इमेज का मतलब समझ गए कि क्या दिखाया जा रहा है। ऑप्शन नंबर ए हम लोग देख लेते हैं। A state representatives are begging before the central government. ये तो हो रहा है, लेकिन ये आंसर सही नहीं होगा क्योंकि ये थोड़ा वैसा हो जा रहा है कि हाँ ये लोग भीख मांग रहे हैं, तो एनसीईआरटी वाले थोड़ी इज्जत करते हैं क्योंकि ये लोग तो सीएम है, तो ऐसा तो ये ऑप्शन शायद राइट तो ये लोग देंगे नहीं। बी देख लेते हैं, the central government is undermining the spirit of federalism. ये मेरे हिसाब से सही हो सकता है। अब आगे के ऑप्शन देख लेते हैं कि कोई अच्छा खासा ऑप्शन है कि नहीं। A lady is distributing food to the beggars, तो ये तो एकदम नहीं होगा। और हम लोगों ने अपने तुक्का वाले वीडियो में देखा था कि none of the above answer कभी भी सही नहीं होता है। तो ये वाले दो ऑप्शंस तो हम लोग के क्रॉस हो गए। इन दोनों में से मुझे ये वाला ऑप्शन नंबर बी सही लग रहा है और ये सही होगा भी क्योंकि ये फेडरलिज्म के रूल्स, फेडरलिज्म का जो बेसिक स्ट्रक्चर है कि सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, इनको लगभग इक्वली पावर मिलनी चाहिए और ये नहीं कि एक दूसरे पर कोई रूल कर रहा है ज़्यादा बड़ा ज़्यादा कम, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक दूसरे के बीच में इन दोनों को दखल नहीं देना चाहिए। और यहाँ पर तो साफ-साफ दिख रहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट को एकदम भिखारी टाइप कर बनाकर छोड़ दिया है और वो जिसको चाह रहे हैं उतना ज़्यादा पावर देंगे, जिसको चाह रहे हैं उनको पावर नहीं देंगे।
तो इसका राइट आंसर होगा यार option number B, the central government is undermining the spirit of federalism. अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट इमेज बेस्ड क्वेश्चन, और जितना भी बता रहा हूँ उसको याद रखो, पचाते जाओ, जिससे कि तुम लोग को एग्जाम टाइम में ये सब अच्छे से याद आ जाए। अब यहाँ पर तुम्हारा एक क्वेश्चन है जिसमें एक कार है और उसके दो स्टेयरिंग्स हैं। ये हम लोगों ने एमसीक्यू सीरीज में भी देखा था और इसका राइट आंसर तुम लोगों को पता होगा कि इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा कि प्रॉब्लम्स ऑफ कोएलिशन गवर्नमेंट। और कोएलिशन गवर्नमेंट में भी यही होता है कि गवर्नमेंट नाम की गाड़ी पर यहाँ पर दो स्टेयरिंग हो जाते हैं और दोनों पार्टी, क्योंकि दो पार्टीज हैं तो मतलब कि उनकी आइडियोलॉजीज, उनके जो बिलीफ्स हैं वो अलग-अलग होंगे। अगर एक जैसे होते तो वो एक पार्टी नहीं होते, अगर अलग-अलग बिलीफ हैं तो अलग-अलग पार्टी बनी। लेकिन क्योंकि वो लोग एक गवर्नमेंट बना रहे हैं तो उनकी हर एक इवेंट पे, हर एक मुद्दे पर अलग-अलग सोच होगी। एक चाहेगी मैं इधर जाऊं, एक चाहेगी मैं इधर जाऊं। इसी वजह से ऐसी टाइप की गवर्नमेंट ज्यादा दिन तक चलती नहीं है। अब आते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि है, ये तुम लोगों ने देखा होगा, ये भी हम लोगों ने सीरीज में किया है, एमसीक्यू सीरीज में, जो कि यहाँ पर पूछ रहा है तुमसे कि यहाँ पर व्लादिमीर पुतिन और जॉर्ज बुश बैठे हुए हैं और वो डेमोक्रेसी नाम के घोड़े या फिर गधे को खींच रहे हैं, तान के रखा हुआ है उन्होंने, और एक बोल रहे हैं कि कीप it tight और हम लोगों को उसे अच्छे से संभालना है। अब इसमें क्या बताया जा रहा है तुम लोग को ये देख के बताना है। अगर तुम लोग ध्यान से देखोगे तो तुम लोग को पता चलेगा कि ये जो डेमोक्रेसी नाम का घोड़ा या फिर गधा है, इसकी लगाम सिर्फ इन्हीं दोनों के हाथ में है और किसी को भी इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये लोग जहां चाहे इस गाड़ी को लेकर जाएं, जहां चाहे इसको मोड़ दें। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, concentration of power in few hands. मतलब कि सिर्फ कुछ ही लोगों के हाथ में राइट पावर्स हैं, बाकी और किसी के हाथ में और कुछ करने को नहीं है। सो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। सो यही थे Civics के most important image based question. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बाकी हम लोग एक बार इसका देखेंगे, अगर तुम लोग के पास टाइम रहेगा, मेरे पास टाइम रहेगा, तो हम लोग एक बार इसका एमसीक्यू प्रॉपर अच्छे से वेबसाइट, किसी वेबसाइट पर या फिर किसी क्विज वगैरह में देख लेंगे, जिससे कि तुम लोग का भी प्रैक्टिस हो जाए और, और भी कई सारे क्वेश्चंस कर लेंगे। अभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट में कम टाइम में तुम्हारे ये सारे इमेज बेस्ड क्वेश्चन हो गए। अब आगे बढ़ो, अब इसी को लेकर मत बैठे रहना, क्योंकि इमेज बेस्ड क्वेश्चन तुम्हारे term 1 में सिर्फ एक ही दो आएंगे और उसी के चक्कर में तुम पूरा टाइम वेस्ट कर रहे हो, तो ऐसा मत करना। उसके बदले में अगर तुम लोग को और चुल मची है कि और क्वेश्चंस देखते हैं तो तुम लोगों ने एमसीक्यू सीरीज अब तक देख ही लिए होंगे, उसको तुम लोग अच्छे से एक बार फिर देख लो अगर क्वेश्चंस याद नहीं है तो। बाकी अगर याद है तो फिर दोबारा देखकर टाइम वेस्ट मत करना। और इसके बाद तुम लोग एक्सप्लेनेशन वीडियोस देख सकते हो जो कि चैनल पर अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में तुम लोग को प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। ONE SHOT में करीब 24-25 मिनट में ये प्रॉपर अच्छे से सारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है, तो जाकर देखो। एंड तुम लोग वन पेज नोट डाउनलोड कर सकते हो, ये बहुत गजब के वन पेज नोट्स है, तुम लोग को प्रॉपर एक दो पन्ने में एक एक चैप्टर अच्छे से कंप्लीटेड है, तो ये तो जाकर डाउनलोड ही कर लो, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है।
और बस मजे करो यार, प्रॉपर तुम्हारा सब चीज़ कंप्लीट हो जाएगा। और कई सारे वीडियोस आ रहे हैं तुम्हारे term 1 के लिए भी और term 2 के लिए भी कई सारे वीडियोस आएंगे, तो तुरंत सब्सक्राइब करो, छुटपुटिया दोस्तों को शेयर करो एंड हाँ लाइक वगैरह जरूर करो। सो, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जितने भी वीडियोस आएंगे यार वो सब काम के वीडियोस रहेंगे, तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं होगा। सबसे कम टाइम में मैं तुम्हारा सारा कंटेंट कंप्लीट करने की कोशिश करता हूँ और तुम लोगों ने देखा भी होगा यार 48 मिनट्स में तुम्हारा एक चैप्टर नेशनलिज्म इन यूरोप गजब तरीके से कंप्लीट हुआ है और ऐसा तुम लोग को शायद ही यूट्यूब पर कहीं इतने कम टाइम पर मिले। सो, अगर तुम लोगों ने कोई भी वीडियो नहीं देखा है तो जाकर डिस्क्रिप्शन से देखो और अच्छे से अपना चैप्टर कंप्लीट करो। एंड हाँ सब्सक्राइब अभी कर लो जिससे और भी कई वीडियोस मिले। ज़्यादा वीडियोस तुम लोग को नहीं मिलते हैं, जितने भी मिलते हैं क्वालिटी वीडियोस मिलते हैं और एकदम हेल्पफुल वाले, कोर वाले जो तुम लोगों को चाहिए वीडियोस, वही वीडियोस तुम लोगों को मिलते हैं। तो बस सब्सक्राइब करो एंड इस वीडियो के लिए बस इतना ही।
हम तो हो गए जमा, धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जहाँ। हम।